हेलो सुदेंट्स हम देख रहे थे मैटरेटी बेनिफिट एक्ट 1961 इसमें हमने सेक्शन फाइव ठीक है पेमेंट और मैटरेटी बेनिफिट जो मात्रत लाग है उसका भुकतान यह हमने सेक्शन फाइव में देख लिया था आज हम देखेंगे सेक्शन शिक्स सेक्शन 6 क्या कहता है नॉअट इस क्लेम मैंटरनेटी बेनिफिट में बदाब मैंटरनेटी बेनिफिट ठीक हैं नॉटिश क्लेम मैंटरेटि बेनिफिट एन्ड पेमेंट देर ओफ नोटिस्टू क्लेम मेटिनेटिव बेनिफिट एंड पेइमेंट देर ओफ ठीक है उनका बुरतान के सुना अब इसमें देखते हैं माल लिजिए कि ये वूमें एम्प्लॉई ठीक है और ये इस एक्ट के किसी प्रोविजन में क्या है महिला करमचारी इस एक्ट के तो इस से क्यों यह क्या करने एक नाटिस ऑले आ न Naoki's कैसे होगा नोटिस एन राइटिंग में होगा जिए इन राइटिंग में नोटिस किसको दिया जाए सथ है तू एंपलोयर जिससे वो वांट्स टू क्लेम मैंटनी बैनिफेट जिससे वो मैंटनी बैनिफेट मात्रत लाग का क्लेम का दावा चाहती है ठीक है जी इस एमपलोयर को नोटिस इन राइटिंग में देना होगा कि ये क्या करें ये पेमेंट कर दे किसको पेमेंट करेगा उसको खुद को उस वुमेंट एमपलोई को या उसके नॉमिनी को कि उसको पेमेंट कर दे या उसके नॉमिनी को कर दे और इस notice में क्या करना होगा एक्सप्रेसली ठीक है एक्सप्रेसली मेंशन करना होगा क्या मेंशन करना होगा कि जब वो इस दोरान मैटनेटी बैनिफिट के दोरान छुट्टी लेगी तो वो किसी और एस्टैबलिश्मेंट में काम नहीं करेगी किसी और एस्टैबलिश्मेंट में काम नहीं करेगी ठीक है और अगर वो इस दोरान यहां पर मैटनेटी बैनिफिट के लिए उसने छुट्टी ले ली माली जी आठ सब्ता की पहले और अठारेगी बाद में और उस दोरान वो कहीं और काम करती किसी और अधर एस्टैबलिश इस नोटिस में क्या करना होगा आल्सो मेंशन करना होगा वो डेट जिस दिन से वो छुट्टी पर जाएगी ठीक है उस डेट को मेंशन करना होगा जिस दिन वो छुट्टी पर जाएगी और यह जो नोटिस है ते, यह वह, of the before delivery, before delivery दे Western ऐनिहां और नहीं दे पाई किसी जैसे तो आथो, after delivery ऐने, एगा, after delivery दे और मङलें यह notice उसने दिया ही नहीं, not given, नहीं दे पाई किसी जैसे, तो भी वो क्या होगा एंटाइटिल होगी ठीक हैं एंटाइटिल होगी किसकी मैंटिनेटी बैनिफिट को रिसीव करने की मैंटिनेटी बैनिफिट प्राप्त करने की अधिकारी वो बनी रहेगी कि नोटिस क्या है और चारिता है प्रिक्रियां है इस एक नोटिस ना देने पर हम उसको मैटरेटी बेनिफिट से वंचित नहीं कर सकते ये बात आप समझें नहीं दिया कोई बाद है तब याइन टाइटल बने रहेगी अब कि बात आती है कि इसका पेमेंट कि ठीक है पेमेंट ओफ मैटरेंटी बेनिफिट यह कैसे दें ऐसा करो जो वह आठते थे थे ना उसका एडवांस दे दो एडवांस दे दो डिलिवरी से पहले का जब वह लिप अगे उसको एडवांस में दे दो अगरिम के रूप में दे दो और जो बैलेंस बचा है अठारे अप्टे का वह आफ्टर डिलिवरी दे दे ना जो बैलेंस बचा है उसको आफ्टर डिलिवरी उसको देना हुआ यह बात आई सेक्शन सिक्स चलिए अब हम देखते हैं इसके ओवर सेक्शन सेक्शन सेवन ठीक है सेक्शन सेवन क्या कहता है अगर सेक्शन सेवन यह कहता है कि भहिया यह जो वूमेन एमपलोई है इसकी इस दोरान डैथ हो जाए मृत्ति हो जाए ठीक है कब बिफोर गेटिंग मैटरिटी बेनिफिट यह वूमेन इसकी मृत्ति हो गई और कैसे हो गई बिफोर गेटिंग मैटरिटी बेनिफिट हो गई ठीक है तो भी है, तो यह जो एंपलॉयॉर आँ यह कि उसको मैटरिटी बेनिफिट देने के लिए लैवल रहेगा, उत्तरदाई रहेगा इसके यह ऐसा नहीं हीकि उसकी म discharged हो गई तो हो फिली हो ऐसा करो जो उसके नौमिनी थे जिसको भी उसने नौमिनी बनाया ठीक है उसको नौमिनी को दे दे नई नौमिनी नहीं बनाया था तो जो उसके लीगल एर्स हैं लीगल एर को दे दे ठीक है जो उसके कानूनी उत्रादिकारी हैं उनको दे दे तो इसकी लाइबिल्टी एम्पलर की लाइबिल्टी इसकी डैथ भी हो जाए तो भी बनी रहेगी ठीक है सेक्शन एट यह क्या है यह मैडिकल बोनस की बात करता है मैडिकल बोनस ठीक है और यह कैसे दिया जाएगा यह इंडिशन टू मैटरिटी बैनिफिट मैटरिटी बैनिफिट के अलावा दिया जाएगा यह नहीं कि मैटरिटी बैनिफिट नहीं दिया तो बैडिकल बोनने मैडिकल बोनस प्लस उसके अलावा क्या इन एडिशन मैडिकल बोनस प्लस मैटरिटी बैनिफिट मालने जीए यह उसका डि देलिवरी हुई इस से पहले इस से डेलिवरी से पहले और डेलिवरी के बाद ठीक है इस प्रतिश ठाम में ठीक है उसकी देखबाल के लिए उसकी केयर करने के लिए देख बाल की उसकी देख बाल के लिए not provided उसकी देख बाल की वबस्था वहां पर नहीं not provided देख बाल की वबस्था नहीं तो वो क्या होगा वो इसको medical मेडिकल बोनस देगा कितना होगा वो मेडिकल बोनस 3500 रुपे उसको मेडिकल बोनस देने का और मेडिकल बोनस देने के संबन्द में जो पावर है तो वो किसके पास है Central Government Central Government के पास में पावर है ठीक है Central Government के पास में पावर है और ये जो है हर तीन साल में Every Three Years में इसको बढ़ाएगी और इसको 20,000 रुपे तक ठीक है कर सकती है ठीक है 20,000 रुपे तक इसको कर सकती है तो यह हमने मैडिकल बोनस देख लिया और सेक्शन सेवन में की पेमेंट देख लिया है मैटनेटी बेनिफिट की अगर उसकी मृत्ती हो जाए तो अब हम देखते हैं सेक्शन नाइम लीव फूर मिसकरेज लीफ फूर मिसकरेज ठीक है गर पात हो जाए मिसकरेज हो जाए तो इसमें लीव का क्या प्रोविजन है चलिए देखते हैं मालीजी कोई मिसकरेज हो जाए या या मैडिकल टर्मिनेशन ओफ प्रेगनेंसी मैडिकल टर्मिनेशन ओफ प्रेगनेंसी हो जाए ठीक है तो इसमें सिक्स विक्स सिक्स विक्स का छे सब्ताहा का उसे क्या मेटिनिंटी बेनिफिट विद विज ये दिया जाए अगर मिस्कैरेज हो जाए या मैडिकल टर्मिनेशन ओफ प्रेगनेंसी हो जाए तो क्या छे सब्ता का उसको मेटिनिंटी बेनिफिट विद विज ये प्रोवाइड कराएगा कौन एमप्लायर ठीक है इसमें इसका एक सेक्शन और देख लेते हैं नाइन ए नाइन ए क्या है ये इस प्रेजिशन से रिलेटिट है बंध्या करान ऑपरेशन से रिलेटिट है इसके संब्ण में लीव अगर कोई स्टेरिलाइजेशन ऑपरेशन कराता है तो उसके संब्ण में लीव के लिए प्रोविजन है ठीक है तो इस्टेरिलाइजेशन कराया तो इसमें फ्रॉम दा दे ओफ ऑफ ऑपरेशन ठीक है फ्रॉम दे ओफ ऑपरेशन से टू वीक्स के लिए टू वीक्स के लिए टू विक्स की छुट्टी लिएस अउकास मिलेगा और कैसे मिलेगा मेटनेटेरि बैनेफिट विद वेज ठीक है मात्रतलाब की दरसे मज़वी यह उसको मिलेगी छुट्टी की बिलेगी यह नहीं नहीं तो ठीक है इसके कुछ सेक्षन और अभी रहते हैं उसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिसकस करेंगे और इस एप को फिरिश करतेंगे ठीक है ओके थैंक्यू फ्रेंट्स